अरे रोहित, देखना ये कौन गवार खड़ी है हमारी गाड़ी के आगे, सारी गाड़ी गंदी कर दी। इसे तो मैं बताती हूँ। अबे ओ गवार, हट मेरी गाड़ी के आगे से, सारी गाड़ी गंदी कर दी तूने मेरी।
अरे काजल, तू कैसी है?
अरे अनुष्का, तू? मैं तो एकदम ठीक हूँ, तू बता तू कैसी है?
मैं तो एकदम ठीक हूँ। और बता, काफी दिनों के बाद दिखाई दी है, क्या चल रहा है लाइफ में?
क्या कहा कि तू एकदम ठीक है, लेकिन तेरी हालत को देखकर तो नहीं लगता कि तू ठीक है।
यार तू ये कैसी बातें कर रही है, मुझे क्या होगा, मैं तो एकदम ठीक हूँ।
अरे काजल, कौन है ये? तुम जानती हो क्या इसको?
हाँ रोहित, मैं जानती हूँ इसे, ये मेरी कॉलेज की दोस्त है, हम दोनों कॉलेज में साथ पढ़ते थे।
क्या कहा तुमने? ये तुम्हारी दोस्त है? लेकिन यार इसको देखकर तो नहीं लगता कि ये तुम्हारी दोस्त होगी। अरे अपना स्टैंडर्ड देखो और इसका स्टैंडर्ड देखो, बिल्कुल बहन जी टाइप लग रही है। ऐसे लोगों से दोस्ती थी क्या तुम्हारी? अरे कम से कम अपने लेवल के लोगों से ही दोस्ती कर लिया करो।
रोहित, पहले तो ये ऐसी नहीं थी, कॉलेज के टाइम पर तो ये बहुत लंबी लंबी फेंका करती थी कि मैं ऐसे इंसान से शादी करूंगी जो अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होगा, लेकिन आज इसकी ऐसी हालत को देखकर मुझे इस पर तरस आ रहा है। वैसे अनुष्का, तो एक बात बता, यहाँ पे क्या कर रही है?
अरे काजल, तू मेरे बारे में गलत समझ रही है, ऐसा कुछ भी नहीं है। और मैं यहाँ पर अपने हस्बैंड का वेट कर रही हूँ।
अच्छा, तो तू अपने यहाँ पर हस्बैंड का वेट कर रही है। वैसे तेरा हस्बैंड किससे आ रहा है, ऑटो से या फिर टैक्सी से?
नहीं नहीं यार, वो तो
बस बस, मुझे सब पता है, तुझे बताने की कोई जरूरत नहीं है। मुझे पता है कि तेरा हस्बैंड ऑटो से ही आ रहा होगा, क्योंकि तेरे हस्बैंड के पास अगर इतना ही पैसा होता तो वो तुझे इस तरह के कपड़े नहीं पहना रहा होता। वैसे अनुष्का, मुझे एक बात बता, तेरा हस्बैंड एक दिन का कितना कमा लेता होगा?
अरे यार काजल, तुम भी किस गवार से पूछ रही हो? तुम्हें इसकी हालत को देख करके नहीं लग रहा है कि इसका हस्बैंड एक दिन का कितना पैसा कमाता होगा? भाई सौ से डेढ़ सौ रुपये, क्योंकि अगर वो ज्यादा पैसे कमाता तो इसको ना इस तरह के कपड़े नहीं पहनाता, क्योंकि तुमको तो पता है इस तरह के कपड़े गांव के गवार लोग ही पहनते हैं।
हाँ रोहित, ये तो तुम ठीक कह रहे हो। अरे अनुष्का, तू मेरी गाड़ी से ना जरा अलग हट जा, क्योंकि अगर मेरी गाड़ी पे एक भी स्क्रैच आ गया ना तो तू इसे ठीक नहीं करवा पाएगी, क्योंकि ये बहुत महंगी गाड़ी है। और मुझे लगता है कि तू अपनी लाइफ में कभी भी चार पहिया की गाड़ी में बैठी तो होगी नहीं। और हाँ, मैं तुझे इनसे मिलाना तो भूल ही गई, मीट my boyfriend Rohit. ये गाड़ी इन्होंने ही मुझे गिफ्ट की थी मेरे बर्थडे पर। और तुझे पता है कि ये गाड़ी कितने रुपए की है? ये पूरे पंद्रह लाख रुपए की है, जो तूने अपनी पूरी जिंदगी में नहीं देखे होंगे।
अरे काजल, तुम पंद्रह लाख रुपए की बात कर रही हो, इसकी हालत को देखकर तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इसने अपनी पूरी जिंदगी में पंद्रह सौ रुपए इकट्ठे नहीं देखे होंगे।
क्या काजल, ये गाड़ी तेरे बॉयफ्रेंड ने गिफ्ट की थी? वाह यार, गाड़ी तो बहुत अच्छी है, कंग्रेचुलेशंस।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, अगर मैंने तुझसे हाथ मिलाया ना तो मेरा हाथ भी गंदा हो जाएगा, क्योंकि तू तो खेतों में काम करके आ रही होगी।
सच कहूँ काजल, तो पहले से बिल्कुल भी नहीं बदली है, वैसी की वैसी है। जैसे तू पहले लोगों की बेइज्जती किया करती थी, आज भी मेरी बेइज्जती ही कर रही है। अरे हम इतने दिनों के बाद मिले हैं तो हमें एक दूसरे के हालचाल पूछने चाहिए, लेकिन तू है मेरी बेइज्जती कर रही है।
अबे यार, तू बेइज्जती वाले काम ही कर रही है तो फिर मैं तेरी बेइज्जती ही करूंगी ना, इज्जत थोड़ी करूंगी। और रही बात तेरे हालचाल पूछने की, तो वो मुझे साफ साफ दिख ही रहा है कि तेरी क्या हालत है। और तुझे पता है कि मेरा बॉयफ्रेंड एक दिन का कितना कमाता है? पूरे पचास हजार रुपए। और तेरा पति इतने रुपए पूरे साल में भी नहीं कमा पाएगा। शौक मौज तो तेरे क्या ही कराता होगा वो।
यार काजल, मेरी बात का बुरा मत मानना, तू कह रही है कि तेरा बॉयफ्रेंड एक दिन का पचास हजार रुपये कमाता है, फिर भी उसने इतनी सस्ती सी गाड़ी गिफ्ट की है तुझे।
अब ओए, मुँह बंद कर ले तू अपना। ये सस्ती सी गाड़ी किसको बोल रही है तू? ये तुझे सस्ती सी गाड़ी दिखाई दे रही है? पूरे पंद्रह लाख रुपए की है और एक साल पहले ही शोरूम से निकाली थी, वो भी अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट करने के लिए। गाड़ी में बैठने की औकात नहीं है और सस्ती सी गाड़ी बता रही है। और काजल, मुझे तो ऐसा लगता है कि ये ना भैंसों को गोबर उठाने का काम करती होगी, गाड़ियों के बारे में से क्या ही पता होगा।
अरे छोड़ो ना रोहित, हम भी किस गवार के मुँह लग रहे हैं। अगर हम इस गवार के मुँह ज़्यादा लगाएँगे ना तो इसमें हमारी ही बेइज्जती है।
अनुष्का, चलें क्या?
हो अच्छा तो ये है तेरा पति। तेरा पति भी बिल्कुल तेरी ही तरह है।
एक्सक्यूज मी मैडम, कौन हो आप?
रोहित, सुना तुमने? ये क्या बोल रहा है? इंग्लिश में बात कर रहा है। तो अच्छा तुम गवारों को इंग्लिश भी आती है?
अरे काजल, एक तो वर्ड सीख लिया है, इस वजह से हमारे सामने इंग्लिश फेंक रहा है, जिससे कि हम इससे डर जाएँ कि ये इंग्लिश बोलने वाला है। बेटा, हम अच्छे से जानते हैं तुम जैसे गाँव के गवारों को, एक दो वर्ड इधर उधर से सीख लेते हो और दूसरों के सामने इंग्लिश बोलने का नाटक करने लगते हो। लेकिन हमने ना तुम्हारे कपड़ों से साफ़ पहचान लिया है कि तुम गाँव के पक्के गंवार हो, ठेठ गंवार जिसे बोलते हैं।
अनुष्का, कौन है ये लोग जो इतनी देर से हमसे बदतमीजी से बात किए जा रहे हैं? तुमने बताया नहीं है ना हमारे बारे में?
छोड़ो वीर, क्या ही बताना है इन्हें।
अरे क्या बताओगे तुम लोग? तुम लोग कुछ बताने लायक भी हो?
आइए सर, मैं गाड़ी लेकर आ गया।
अरे दीवान जी, आप इन गवारों के लिए सर क्यों बोल रहे हो?
अरे सर, ये कौन लोग हैं जो आपके साथ इतनी बदतमीजी कर रहे हैं?
ये अनुष्का के दोस्त हैं, अभी इनको हमारे बारे में मालूम नहीं है ना, इसलिए ऐसा बोल रहे हैं।
तो सर, आपने अपने बारे में बताया नहीं इनको कि आप इस ज़िले के नए आईएएस ऑफिसर हैं और आपके साथ बदतमीजी करने के जुर्म में इनको जेल भी हो सकती है।
क्या कहा आपने कि यहाँ के आईएएस ऑफिसर है? अनुष्का, तुमने हमें पहले क्यों नहीं बताया कि तुम्हारे हस्बैंड आईएएस ऑफिसर हैं?
मैं तुम्हें बताती तो तब ना, जब तुम मुझे बोलने का मौका देती। काजल, तुम इतनी देर से अपनी और अपने इस बॉयफ्रेंड की तारीफ़ किए जा रही थी, मेरी बातें कहाँ सुन रही थी?
अनुष्का, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दे जो मैंने तेरे साथ इतनी बदतमीजी की। मुझे नहीं पता था कि तेरे हस्बैंड आईएएस ऑफिसर हैं। अगर मुझे पहले पता होता ना तो मैं भूल कर भी तेरा मज़ाक नहीं बनाती।
काजल, तूने मेरा मज़ाक नहीं बनाया है, बल्कि इस साड़ी का मज़ाक बनाया है। शायद तू भूल रही है, साड़ी हमारे देश की संस्कृति को दर्शाती है और साड़ी पहनने में हमें कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए।
मैडम, कपड़े पहनना हर किसी की पर्सनल चॉइस होती है। आपने इस तरीके के कपड़े पहन रखे हैं, वो आपकी चॉइस है। मेरी वाइफ ने इस तरीके के कपड़े पहन रखे हैं, वो इसकी चॉइस है। किसी के कपड़े देखकर उस पर कमेंट करना अच्छी बात नहीं होती है। और तुम लोगों ने हमारे साथ में जो बदतमीजी की है, अगर मैं चाहूँ तो उसकी सज़ा भी दे सकता हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करूँगा, क्योंकि मेरी वाइफ के तुम फ्रेंड हो। अनुष्का, यहाँ पर खड़े रहकर फालतू टाइम बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है। चलो हम अपना काम करते हैं।
आइए सर।